हाय फ्रेंड्स, मैं Naveen Panchal, N K Panchal YouTube channel में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, इस video में हम सीखेंगे आसानी से TRIGONOMETRY के फार्मूलों को किस तरीके से याद किया जाए। दोस्तों, इसके लिए हम एक ट्रिक यूज़ करेंगे, लेकिन ध्यान रखने वाला वाली बात यह है कि ये ट्रिक केवल उन ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस पे एप्लीकेबल है जिस जिनके एंगल्स 90 माइनस थीटा है, या फिर कहने का मतलब कि जो ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो फर्स्ट क्वाड्रेंट में है उनके ऊपर ये एप्लीकेबल है। तो दोस्तों देखते हैं case number one. Case number one में पहला जो स्टेप है वो है हमें ये देखना है कि जो ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन हमें दिया गया है उसके अंदर को लगा हुआ है या नहीं। अगर को लगा हुआ है तो हमें को को हटा देना है और सेकंड स्टेप में क्या करना है, को हटने के बाद जो हमें फंक्शन मिला उसके साथ थीटा लगा के फाइनल आंसर लिख देना है। एग्जाम्पल देखो दोस्तों, मानो कोस 90 माइनस थीटा दिया गया है, तो कोस 90 माइनस थीटा में हमने देखा कि कोस में को लगा हुआ है, फंक्शन के अंदर को लगा हुआ है, तो कोसाइन के आगे से यानी कि कोस के आगे से को हटा दिया तो हमें केवल बचा साइन, तो फाइनल आंसर आएगा साइन थीटा। इसी तरीके से कोसेक 90 माइनस थीटा में से को हटा देंगे, सेक थीटा रह जाएगा, और कोट 90 माइनस थीटा में से हमें फाइनल आंसर को हटा के फाइनल आंसर मिलेगा टेन थीटा। ये तो था दोस्तों case number one. Case number two देखते हैं। केस नंबर टू में क्या है दोस्तों, जो ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन या ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो जो दिया गया उसके अंदर को नहीं लगा हुआ है, तो हम क्या करेंगे, को लगा देंगे और फाइनल आंसर को लिख देंगे, को लगाने के बाद जो हमें मिला उसके साथ थीटा लगा के लिख देंगे। तो दोस्तों एग्जांपल देखते हैं, साइन 90 माइनस थीटा है, तो हमने देखा कि साइन के अंदर को नहीं लगा हुआ, तो हमने क्या किया, को लगा दिया और फाइनल जो आंसर मिलेगा उसको को लगाने के बाद उस फंक्शन के पीछे थीटा लिख देंगे। मीन्स साइन 90 माइनस थीटा में मिला कोस थीटा। इसी तरीके से सेक 90 माइनस थीटा, को नहीं लगा हुआ, को लगा दिया, कोसेक थीटा, फाइनल आंसर आ गया। और टेन 90 माइनस थीटा में भी टेन का कि को नहीं लगा हुआ तो हमें को लगा देके और फाइनल आंसर थीटा के साथ लिख देंगे, tan 90 minus theta equal to cot theta. तो दोस्तों आपने देखा कि बिल्कुल आसान है फॉर्मूले याद करने। तो दोस्तों ये तो था बिल्कुल बेसिक आइडिया। तो अगर आपको ज़्यादा डिटेल्स चाहिए तो एक नेक्स्ट video डालूंगा मैं, उसके अंदर बिल्कुल डिटेल से बताऊंगा कि किस कारण ये फार्मूले आ रहे हैं, क्योंकि उसके अंदर क्वाड्रेंट सिस्टम अप्लाई हो रहा है, तो सारी चीज़ें डिटेल से बताऊंगा। तो video को देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। अगर आपको कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में लिखें। थैंक्स।